कोई ऐसे लोग हैं जो दिन में देखे थे माहौल को? कोई ऐसे लोग थे? मत बोलिए, कोई नहीं बोलेगा। जिम्मेदार नहीं है ये, पब्लिक भी जिम्मेदार है। अगर चाहती तो उसे खदेड़ के पकड़ सकती थी, क्योंकि उसको भी डर था कि हमको ना गोली मार दे। कौन सुरक्षा करेगा? पुलिस को डर नहीं है? पुलिस को बच्चे नहीं होते हैं क्या? सिर्फ वही बंदूक लेके आपके पीछे, अपराधियों के पीछे भागेगा। एक भी लोग सिर्फ तमाशा के लिए है, किसी ने नहीं देखा, इसी चौक के होंगे। देखे कोई? बोलिए तो नहीं बोलेगा। इसी घर गांव के हैं ना अभी?
हाँ हाँ बोलो ना।
कल जो हादसा हुआ इस पे आप अपना क्या राय देना चाहेंगे? कहीं कल आपको आगे ठोक दे तब। जय हिंद, मैं हूं Prem raj Chauhan और आप देख रहे हैं Desh Tak news. बता दूं कल ग्यारह दस बज के पचपन मिनट पे इसी जगह कुछ सार्प शूटर आते हैं और एक खाद व्यवसायी को गोली मारकर फरार हो जाते हैं। और बता दूं ये देख सकते हैं आप चौक, अभी गमागम माहौल है, यहाँ लोग हैं, हजारों की संख्या में है, तादाद भरी हुई है, पुलिस प्रशासन है, एसएसबी बल है और नेता लोग हैं, लेकिन कल वारदात से पहले कोई नहीं था। वैसे रहे भी क्यों? और बार बार हम लोग अगर किसी बात को कहते हैं, पुलिस प्रशासन कहे कि हम ही लोग को तंज कसा जा रहा है, तो बात ये भी है तो हम लोग उनसे सवाल क्यों नहीं करें, उन पे तंज क्यों नहीं कसे? बिहार जैसे राज्य में दिन दहाड़े जहां किसी को गोली मार दिया जाता है, बता दूं ये वो जगह है जहां चारों तरफ सेना और पुलिस घिरी हुई है। ये कुर्साकांटा प्रखंड का डुमरिया पंचायत का राजौला चौक है जो प्रसिद्ध जगह पर है। और यहाँ देखिए सभी व्यावसायिक लोग रहते हैं, यहाँ खाद का दुकान है, किराना दुकान है, लोग दिन भर आते जाते रहते हैं। और एक व्यावसायिक को कोई आता है शूटर गोली मार के चला जाता है, लेकिन उसे अभी तक पकड़ा नहीं गया है, ना ही उसके बारे में कुछ पता है आखिर कैसे आ गया। और पुलिस प्रशासन चारों तरफ खिड़ी हुई थी, ना ही किस जगह निकला, किसी को कोई अंदेशा नहीं है। और पब्लिक यहाँ पर है, पब्लिक को भी ये नहीं पता है कि वो किधर से भागे, क्योंकि मैं बता दूं जिस रास्ते से आए थे वो यही रास्ता आप इधर देखें, अभी बैरिकेड किया हुआ है और जो बैरिकेड है आगे गाड़ियां खड़ी हैं, ये वो रास्ता है, गाड़ी यहाँ खड़ी थी। और आप देखें उधर हमारे महादेव का सुंदरनाथ धाम है, कहीं आज पूरा वो भी सन्नाट से भरा हुआ है कि महादेव के इलाके में एक ऐसा अपराध हो जाता है और सारा दुनिया अभी देख रहा है इस चीज़ को, लेकिन अपराधी पकड़े नहीं गए। ये वही रास्ता है। आपको बता दूं यहाँ से 10 किलोमीटर दूर तक जाइएगा तो सिर्फ बस्ती ही बस्ती नजर आएगी। आखिर अपराधी को आसमान निकल गया, जमीन खा गई, ये पता नहीं चल रहा है। अभी तक कोई इंफॉर्मेशन नहीं है कि किसने मरवाया, लेकिन जो परिवार वाले को कहना था कि जो आनंद ठाकुर करके आदमी है उसने ही कहीं ना कहीं इसे, इस घटना को अंजाम दिलवाया है सार्प शूटरों द्वारा। उनका एक ज़मीनी विवाद चल रहा था जिसके कारण उसने ऐसा कदम उठाया होगा। वैसे तो रिमांड पे उसे उठा लिया गया है, बाकी बात अभी पुलिस की इंफॉर्मेशन नहीं आई कि सच्चाई क्या है। और टेली कंपनी भी लगी हुई है, वैसे एसपी साहब का स्टेटमेंट है, लेकिन ऐसा कोई सुझाव अभी तक नहीं आया। देखिए दुकान खुल गया। अब बता दें कि जो संपत जी थे उनका देहांत हो गया है और यहाँ कुछ हमारे गांव के भी लोग हैं, उनसे पूछते हैं कि कल के वारदात पे यहाँ कौन लोग मौजूद थे। इसी गांव के हैं आप लोग?
जी सर।
जो वारदात हुई थी दिन में, आप लोग इस चौक पे थे?
नाम सुंदरी मन पर।
सुंदरी मंत, आप थे यहाँ पर?
नहीं थे।
कोई ऐसे लोग हैं जो दिन में देखे थे माहौल को? कोई ऐसे लोग थे?
मत बोलिए, कोई नहीं बोलेगा, मत बोलिए। आप सुन सकते हैं, फिल्मों में देखा होगा, बॉलीवुड फिल्म, हिंदी सिनेमा जब चलती थी, कोई विलेन आता था और दिन दहाड़े किसी को गोली मार के चला जाता था और ऐसे पब्लिक तमाशा देखते हुए भीड़ लगा के खड़ी होती थी कि हमको नहीं पता है। पता है क्यों? वो सोचते हैं कल उनको आके कोई ठोक के ना चला जाए। लेकिन एक बात बोलिए, अगर आप आज चुप्पी साधे हैं ना, तो अगर आपका यही चुप्पी कल आप पे भारी पड़ सकता है। आप सभी व्यवसायिक हैं, वो आएगा फिर आपको ठोक के चला जाएगा। कोई थे इस चौक का देखने वाले जिसके सामने हादसा हुआ? कोई नहीं है। पीठ पीछे सब लोग हल्ला करेंगे, पुलिस को गाली देंगे। मैं बता दूं, सभी का जिम्मेदार पुलिस कुछ नहीं है, यहाँ की जनता है, पब्लिक है। जागोगे नहीं तो ऐसे मरोगे, ये हो ही गया, आज होगा कल होगा डेली होगा। एक भी लोग बोलने को तैयार नहीं है कि किसी ने देखा था शूटर को, जबकि ये चौक बता दूं पूरा दिन यहाँ जाम रहता है, लोग भरे रहते हैं। कोई है जो देखा है? है कोई? कोई नहीं देखा है। क्या देखा है? अरे अशोक कौन है? एक इंसान बस था, बाकी बात भाग रहे थे, भगदड़ में कोई नहीं था। यह है यहाँ के लोगों की कमी, और खास करके जनता खुद पीछे भागती है कि शकल आ जाएगा ना कैमरे में तो कल सार्प शूटर उसको ठोक के ना चला जाए। और हम लोग पागल हैं, यहाँ बकते हैं और गाली देते हैं पुलिस को, और पुलिस से जबकि राष्ट्र का निर्माण जो सुरक्षा करते हैं, हम लोग उन पर क्लेम करते हैं, लेकिन क्या पब्लिक जिम्मेदार नहीं है? ये पब्लिक भी जिम्मेदार है। अगर चाहती तो उसे खदेड़ के पकड़ सकती थी, क्योंकि उसको भी डर था कि हमको ना गोली मार दे। कौन सुरक्षा करेगा? पुलिस को डर नहीं है? पुलिस को बच्चे नहीं होते हैं क्या? सिर्फ वही बंदूक लेके आपके पीछे, अपराधियों के पीछे भागेगा। एक भी लोग सिर्फ तमाशा के लिए है, किसी ने नहीं देखा, इसी चौक के होंगे। देखें कोई बोलिए तो नहीं बोलेगा। यह है सच्चाई। हम लोग पागल हैं, हल्ला करते हैं। कुछ नेता अब उनका भी सुझाव लेना है बस। हम लोग भी आश्वासन ले सकते हैं, उससे ज्यादा कुछ नहीं। अब पता नहीं ये भी मामला किसी दिन एक कागजों में दब जाए, किसी को नहीं पता है। यहाँ गांव के वरिष्ठ लोग हैं, इनका क्या कहना है इस हादसा पे? जिस तरह हमने देखा चौक में हजारों की भीड़ देखिए ना उधर, ये तमाशा देखने वाले लोग देखिए ना, सिर्फ ये तमाशा देखने आएंगे। एक भी अगर किसी सवाल किया जाए तो कोई बोलने को रेडी नहीं होता है। लेकिन अब क्या कहें, किसी ने देखा नहीं, लेकिन लोग वरिष्ठ हैं, उनसे बस हम ये पूछना चाहते हैं कि अब ऐसे लोगों के लिए क्या होना चाहिए। कहाँ के हैं चाचा आप? मतलब इसी चौक के हैं?
हाँ, पचुरिया टोला।
अरे इसी घर गांव के हैं ना अभी?
हाँ हाँ, बोलो ना।
कल जो हादसा हुआ इस पे आप अपना क्या राय देना चाहेंगे? कहीं कल आपको आगे ठोक दे तब?
ओ हम खुद अपने बीमार थे तो क्या से क्या
नहीं बोलेगा, बीमार हैं। आपका यही के हैं आप भी?
मेरा घर गोदाम।
गोदाम नागरिक दर रही है इसमें। नेताजी तो कल से ही है, पूरे दिन है।
हाँ बोलिएगा, बोलिए।
हम मेरा दुकान यहाँ बगल में दवाई का दुकान है और ये मेरे मेरा सलाह जी है जो डेथ किए हैं संपत शाह जी।
हाँ। हाँ।
हम अपना हम अपना गाड़ी जो है फोर व्हीलर यहाँ पे लगा के गए अपना दुकान।
हम्म।
दुकान पे खड़े हैं कि हमको यहाँ फायरिंग की आवाज़ सुनाई दी।
हम्म।
दौड़ करके आए, दौड़ करके जैसे ही आए तो तीन आदमी तीन आदमी तीन बदमाश जो एक अपाची वाइट कलर की गाड़ी पे वो निकले दक्षिण की तरफ।
हम्म। हम्म।
आनन फानन हम सोचे कि उसका पीछा करेंगे तो किसी ने बताया कि नहीं संपत को गोली लग गया है।
हम्म। हम्म।
गोली लग गया तो हम हमको तो पहले जो है पेशेंट को देखना है।
हाँ।
तो दो तीन लोग जो उसको उठा करके हमारे गाड़ी में डाले और उसको लेकर के हम लोग हॉस्पिटल चले
अच्छा बाकी बात या वो एक बात बताइएगा, जिस वक्त गोली चला क्या चौक पे लोग थे या नहीं, इतना बता दीजिए।
बिल्कुल थे, हाँ, बिल्कुल थे, एकदम पकड़ सकते थे, एकदम पकड़ सकते।
भरे हुए थे क्या? अगर चाहते तो तीनों अपराधी पकड़ाते कि नहीं? लेकिन क्या किसी ने कोशिश भी की?
किसी ने किसी ने हिम्मत नहीं किया।
एक बात बताइए, हमेशा पुलिस यहाँ भगवान है कि एक ही जगह खड़ा रहेगा?
नहीं रहेगी, नहीं रहेगी, बिल्कुल
अब पूरे प्रखंड के अंदर पचास पुलिस मात्र है, क्या करेगी? सब कहाँ कहाँ पुलिस रहेगी?
सही बात है, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल बिल्कुल पब्लिक को अपना सुरक्षा भी खुद से करना चाहिए।
सुरक्षा आपका सिर्फ आपका जिम्मा नहीं है, पुलिस आपका ठेका लेके रखी है। एक बहाना मिल गया है।
गांव को एकजुट होके मिलेंगे तभी कोई ना कोई सुरक्षा का समाधान होगा।
नहीं, उस समय की बात हो रही है, उस
अगर कल अगर लोग चाहते तो मैं पूछ रहा हूं क्या वो पकड़े जाते या नहीं?
बिल्कुल पकड़े जाते हैं, बिल्कुल पकड़े जाते हैं। अगर कोई भी अगर थोड़ा सा भी हिम्मत करता है तो बिल्कुल पकड़े जाते हैं। एक आदमी भी पकड़ा जाता है तो तीनों अपने आप पकड़े जाते हैं।
लेकिन क्योंकि दूसरे का बेटा था, अपने घर में तो हादसा नहीं हुआ है, है ना?
तभी तो इसीलिए
ये दे, दे भारत वैसा ही है, सब सोचते हैं भगत सिंह पैदा हो, लेकिन किसके घर में हो? पड़ोसिया के। अपना बेटा पैदा होगा, सबको पोता चाहिए, सबको बहू चाहिए, लेकिन कौन शहीद होगा देश के लिए?
अपने घर में कोई।
पड़ोस का बेटा मरे ना, किसी को फर्क नहीं पड़ता। अभी देखा कैमरा में, आप देखेंगे पूरे वीडियो में एक भी लोग ऐसे नहीं है जिन्होंने कहा कि हमारे सामने गोली चली है, जबकि चौक पे हजारों लोग भरे हुए थे। अगर चाहते तो वो पकड़े जाते। और बहाना तो पुलिस तो गाली सुनेगी, ये तो बहाना हो गया है कि कुछ भी हो पुलिस को गाली दे, सरकार भी पुलिस को गाली देगी, जनता भी देगी, अब पुलिस बीच में तमाशा देखेगी। अरे अपना सुरक्षा कर कीजिएगा, आप अपने लिए तो लड़ना सीखिए। हमेशा आपके लिए पुलिस कहाँ कहाँ जाएगी? हर घर में पुलिस दे दे क्या सरकार दे दे?
नहीं, बिल्कुल नहीं। हमको अपना सुरक्षा खुद करना होगा और अड़ोस पड़ोस के बारे में भी सोचना होगा कि इसके साथ कोई घटना हुआ है, हम दौड़ करके उसका जो है सुरक्षा करें, चाहे कोई बदमाश भाग रहा है उसका उसके ऊपर कुछ भी फेंक दे।
कम से कम अगर समाज मिल जाती ना, एक बात पता है आपको, दो चार किलोमीटर दूर तक गाँव गाँव है, एक फोन नंबर किसी का नहीं है गाँव में किसी को कर दे,
बिल्कुल बिल्कुल। यहाँ कम से कम दस बीस बाइक लगी हुई थी, कोई भी चाहते तो पांच बाइक से उसको जाके पकड़ सकते थे।
लेकिन अपना डर है ना कि हमको गोली ना मार दे।
जी बिल्कुल।
देखिए पूरा सच्चाई यही है। और बस इतना हम लोगों का क्या, हम लोग तो बस निवेदन करेंगे सरकारी प्रणाली और पुलिस व्यवस्था से कि जल्द से जल्द उद्भेदन और पकड़ा जाए। और पुलिस का कार्रवाई भी तो टाइम लगेगा, उससे ज़्यादा कुछ नहीं दिखाना है। बस आपको ये माहौल भी नहीं दिखा सकते उसके परिवार का क्या हालत है, क्योंकि आप समझ सकते होंगे जिसका इकलौता बेटा खोया, जिसे छोटे छोटे घर में बच्चे हों, जिनकी बीवी हो, उनका क्या हाल होगा, बस अंदाज़ा लगाएं। इससे ज़्यादा कुछ नहीं दिखाना है। बस आप लोगों से विनती है, जब तक खुद के लिए लड़ना नहीं सीखिएगा, आप लोगों में एकता नहीं आएगा, तब तक बाहर से लोग आएंगे, आपको गोली मार के जाएंगे और आप ऐसे देखते रह जाइएगा। जय हिंद।